नमस्का, मैं उससी आयो जर्खन की टॉप 25 पर मुख खबर जानते हैं केबिनेट की बैठाक में नेने लिया गया केबिनेट सची वन्दरा डाडेल ने गुरु आर को ही केबिनेट में लिये गए 25 पैसलों के जनकारी दी जर्खन बिधान सभा के मानसुन सत्र को 5 अगस 2022 को अनिस्चित काल के लिए अस्थागित कर दिया गया था बिधान सभा के मानसुन सत्र के सत्रवासन के फैसले को बैठाक में अस्थागित कर दिया गया बता दे केबिनेट के अन्य महतवपून फैसलों में गराम रक्षा दल के दलपतियों को पंचाज सचीव के पदपरन्युक्त किया जाना सामिल है केबिनेट सचीव ने बताया है कि जार्खन पंचाज सचीव नियमावली 2014 को सिथिल करते हुए गराम रक्षा दल के दलपतियों को पंचाज सचीव के पदपरन्युक्त करने के प्रस्ताव को मंत्री परिशत की बैठाक में मंजूरी दे दी गई है झार्खन बोर्ड कक्षा एकारवी का रियल्ट जारी झार्खन एकेडमी कॉंसील ने कक्षा एकारवी के पईणाम जारी कर दिये हैं उमिद्वारों को बता दे कि कई मीडिया रिपोर्ट में दावा किया गया था कि रिजल्ट 1 सितंबर 2022 को जारी होगा जो कि सही साभित हुआ काक्षा एगार्विक की परिक्षा में सामिल होने वाले उमिद्वार अपने लोग इन क्रेडेसियल के साथ रिजल्ट को चेक कर सकते हैं एक बार रिजल्ट जारी होने के बाद अब सभी छात्र अधिकारिक वेबसाइट jackreal.com और jack.jharkhan.cov.in पर जाकर आपने परिणाम चेक कर सकते हैं जार्खन में पुरानी पेंसन योजना लागू सीम हेमान सुरेन के अध्यक्सता में गुरु आर्फो कैबिनेट की बैठा खोई कैबिनेट में कुल 25 परस्ताव पर मोहर लगी पुरानी पेंसन योजना को लागू करने के परस्ताव को भी स्वक्रिति दे दी गई है पुरानी पेंसन योजना लागू होने के सुचना मिलते ही प्रजेक्ट भावन परिसर में कर्मी खोशिक मनाने लगे बता दे कि बीते 16 जुलाई की केबिनेट बैठाक में पुरानी पेंशन विजना लागू करने को लेकर विकास आयोगत की अधक्सता में एक तिन सरस्य कमिटी बनाई गई थी कमिटी ने अपने रिपोर्ट सरकार को सौप दी जिसके बाद एक सितंबर को होई केबिनेट की बैठाक में इसे लागू करने की सुखिति दे दी राज के सवाला कर्मियों को इसका लाब मिलेगा है ज्यारखन केबिनेट की बैठाक में 25 प्रस्ताओं पर मुहर ज्यारखन में चल रहे सियासी संकट के बीच सीम है मांसुन के देख्षता में कैबिनेट बैठाक होई कैबिनेट की इस बैठाक में 25 महत्पुन प्रस्ताओं का मंजूरी दी गाई साथी 5 सितंबर को ज्यारखन विधान सभा के 27 बूलाने का फासला लिया गया बता दे वंधना दादेल ने बताया है कि मांसुन सत्र को 20 तारित करते वे 5 सितंबर को 20 सत्र आवुद करने का फासला लिया गया है बैठाक में पुरानी पेंसन विधना के संबद में त्यार एसेपी को भी अहरी ज़नी दिखा दी गई है बता दे कि 15 जुलाई को हुई कैबिनेट बैठाक में नई अंसदाई पेंसन विधना की जगा पुरानी पेंसन विधना को लागू करने के फासला लिया गया था तब इसके लिए एस ओपी बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई थी वहीं हिमन्त कैबिनेट की बैठाक में राजे में ओल्ड पेंसन इसकीम को मंजूरी मिलने की खबर के बाद 500 से ज़्यादा सरकारी कर्मियों ने धोल नागाड़े के साथ प्रजेक्ट भावन पहुँच कर सियम हिमन्त सुरिन को धन्यवाद दिया दुमका हत्या कांड अब नहीं कर सकेंगे पीडिता का नाम उजागर दुमका की एक बेटी की पेट्रोल छिड़ा कर हत्या करने के मामले में आरोपियों खिलाब पोक्सो एक्ट लगाया गया है मिरितक नवालिक होने के कारण बालकर लियान समीती दुमका के चेर परसन अमरेंद कुमार ने एडवाईजरी जारिक की है इसके तहट मिरिता का फोटो नाम पीता का नाम या किसी भी तरह से पहचान उजागर करना दन्रिनिया अपराद माना गया है CWC ने सभी से पीता सब्द का इस्तेमाल करने और किसी भी रूप में उसके पहचान को उजागर नहीं करने के अपील की है बता दे गद 23 अगस 2022 को दूमका नगर थाना छेत्रे में एक बालिका पर सोय अवस्था में आरोपियों ने पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी थी जार्खन के राजेपाल से मिलने पहुचा प्रतिनिधी मंडल जार्खन के राज़धानी राची में राजबहन के बाहर हल चल बढ़ गई है जामुवा कांग्रेश और रायत परतिनिधी मंडल राजबहन पहुच चुका जेमेम सांसद महवा मांजी, बीजय हांसदा और कांग्रेस सांसद गीता कोड़ा सही दससे वाले परतनेती मंडल राजबन पहुंचा हलाकि सियम हमन सुरन के स्थीपे के सवाल पर राज सभा सांसद महवा मांजी ने कहा है कि कियों स्थीपादेंगे हम लोग राजेपाल से बात करने पहुंचे हैं वहाँ जो भी बाते होगी वा प्रवक्ता के जरिये आप तक पहुंचाए जाएगी बता दे कि चुनाव आयो की और से मिली रिपोर्ट का खुला सा अभी तक राजेपाल रमेश बस ने नहीं किया है ऐसे में माना जा रहा है कि सता पक्ष दबाव बनाने की राजबोन पहुंचा है निलांबित कांग्रेस बिधाय को के पास अस्मार्ट फोन नहीं हमारे पास अस्मार्ट फोन नहीं है हुजूर डिजिटल माध्यम से सुनवाई कैसे करे कोलकाता में जुलाई में 49 लाख रूपए के साथ पक्ड़े के कांग्रेस के तीन बिधाय को इर्फान अंसारी राज़स कक्षप और नमन बिक्सल कौनगाडी ने स्पीकर नयधिक करन के समक्ष गुहर लगाई है उलेकनी यह है कि ससर्त रिहाई के कारान तीनो कोलकाता से बाहर नहीं जा सकते तीनो बिधाय को खिलाब कांग्रेस बिधायक दलकिनेता अलम गिर अलम ने बिधान सबाद्यास को सिकाईद करते हुए बिधाय की खत्म करने का आग्रक या है हेमंत की सरस्यता पर निर्नाय के लिए राज येपाल को समय पावंदी नहीं विभागिय मंत्री रहते अपने नाम से पत्थर खनन लिज लेने के मामले में जारकन के मुख्य मंत्री हेमं से उनकी विधान सबा सरस्यता खत्म होगी या नहीं इस पर खुला सा 2-3 दिनों में राज पाल रमेस बैस कर देंगे यह वादा उन्होंने यूपीय के नेताओ से की है यह नेता यह जानने उनके पास गए थे कि चुनाव आयो का पत्र आया है या नहीं राजेपाल ने बता दिया है कि पत्र आया है या भी कह दिया है कि आने वाले दो से तीन दिन में अपना निर्नाय सुना देंगे लेकिन कानून के जानकार इस बारे में क्या कहते हैं बता दे जार्खन के पुरो महा अधिवक्ता या बर्ये अधिवक्ता अजित कुमार से बातचीत में कहा की राजेपाल को इस तरह के मामले में विचार करने के लिए बिधी परामर सहित अनपहलूओं को परखने के लिए समय क्या हो सकता होती है कानून में ऐसा कोई प्रविधान नहीं है कि राजेपालाई सिस्थिती में एक निश्चीत समय में आपना निना सोजनी करेंगे जार्खन के अलप संख्यक प्रारंभिक बिद्यालों में अब कौम बेतन पर सिख्षकों की होगी नियुक्ती जार्खन के सरकारी प्रारंभिक बिद्यालों की तरह घयर सरकारी सहता प्राप्त अलप संख्यक एवं समाने सहता प्राप्त प्रारंभिक बिद्यालों में भी अब कौम बेतन पर सिख्षकों की नियुक्ती होगी अब इन स्कूलों में भी सहायक शिक्चक की जगा सहायक अचाज के पदो पर नियुक्ती होगी नियुक्ती होने वाले सिक्चकों को 52 से 2200 ग्रेट पे 2400 का बेतर मान दिया जाएगा इसकूली सिक्षा एवं सक्षता विभाग के सचीव राजे सर्मा ने सभी जीला सिक्षा अधिजों को पत्र भेज कर इसे लागू करने के निर्देश दिये हैं आंगनवाडी कर्मियों के मांदे में और बढ़ोतरी सिक्षा मंत्री जारकन सरकार दोरा राजे कि 80-1000 आंगनवाडी सेविकाओं एवं सहाइकाओं के मांदे में बढ़ोतरी करने पर चंदरपूरा परखन आंगनवाडी करम चारी संग ने सूबे के सिक्षा मंत्री जगनात महतों का नागरिक अभिननदन किया मौके पर मंत्री सिरी महतों ने कहा जहांकर बहुती महिलाएं धातरी महिलां के समुझी देखपाल करती है वहीं 3-6 वरस के बच्चे का माँ बन कर देखपाल करते वे उन्हें बुन्यादी सिक्षा देती है जिसे देश का सुनहारा भविस्छे का निर्मान होता है उन्होंने कहा है कि आने वाले समय में आंगनवारी कर्मियों के मांदे में और बढ़ोतरी की जाएगी थान्यवाद